हेलो एन वेलकम फ्रेंट्स वेलकम टू आवर यूटूब चैनल आज की वीडियो में आप लोगों के सामने रेव्यू करने वाली हूँ इस प्रड़क्ट का जो है गुड वाइप्स का बनाना शाइन शैंपू तो फ्रेंट्स इस वीडियो में मैं बिलकुल आनेस्ट रेव्यू करूंगी और साथी साथ बताऊंगी कि ये गुड वाइप्स का प्रोड़क्ट कैसा है तो फ्रेंट्स प्लीज आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा वीडियो हमारा पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा साथी साथ बेल नोटिफिकेशन ओन कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा तो चलिए भीना टाइम वेस्ट की भीना इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, यहां पे मेरे पास गुड वाइप का बनाना शाइन शैंपू है, जो कि मैंने परचेस किया है पॉपल.com पे, अभी बहुत ही अच्छे अच्छे ओफर्स आ रहे हैं, स्पेशल सावन ओफर चल रहा है, तो वहां पे आपको अच्छा बहला डिसकाउंट मिल जाएगा, और अगर आप कोई सभी प्रोड़क्त परचेस करते हैं, तो आपको कुछ ना कुछ फ्री जरूर मेलेगा, तो प्रीज आप लोग एक बार पॉपल.com पे चेक आउट जरूर कर दीजिएगा, बात करते हैं इस प्रोड़क्त के बारे में, तो इसका नेट वॉल्यूम है 200 मिली लिटर, जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं, नेट वॉल्यूम 200 मिली लिटर, देखें नेट वॉल्यूम 200 मिली लि है, मतलब यह आप लोग के बालों के लिए बहुत ही जादा सेफ है, बहुत ही जादा अच्छा है, और फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी जानते हैं, बनाना हमारे बालों के लिए कितना जादा इंपॉर्टेंट होता है, बनाना जो है वो वाइटेमिन्स उसके अंदर प्रेज होता है, बनाना में हमारे बालों के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट होते हैं, बनाना में हमारे बालों के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट होते हैं, बनाना में हमारे बालों को बचाता है और साथ ही साथ हमारे बालों को सॉफ्ट बनाता है, साथ ही साथ हम आपने बालों में लगाते हैं उसका मास्क बना करके अगर आप इस प्रोड़क को यूज करते हैं तो आपको उस जंजट से बच सकते हैं आप क्योंकि आजकल का जो लाइफ है बहुत ही जादा वास्ट है तो उस भी हमको टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलता कि हम मास्क लगाए तो देख सकते हैं इसमें प्यूरिफाइड वाटर है सोडियम लॉराइल इथर है और भी बहुत ही अच्छे अच्छे इंडीडियेंट है जो की हमारे बालों पो चाहिए होते हैं बात कर लेते हैं अगर इसकी प्राइस के बारे में तो यह इसका प्राइस मात्र टू इस प्रोड़क्ट को आपको बिल्कुल अच्छे जगह ठंदे जगह पे सुखे जगह पे आपको इसको स्टोर करना है और से दूरी रखना है चलिए मैं आप लोगों को बता दूं कि इस प्रोड़को यूज कैसे करना है तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले अपने बालों क गीला करना है और उसके बाद आपको पाम में थोड़ा सब शैंपू लेना है और अपने बालों पर लगाना है और फिर इसको पानी से दो लेना है अपने बालों में अच्छे तरीके से मसाच करिएगा उसके बाद फिर आप इसको अच्छे तरीके से वोश कर लीजेगा तो मैं पर लोगोन को यूज करके बताती हो अगर बात करें इस रूड़क के अंदर जो भी कैसा शैंपू है तो मैं आपको दिखाऊंगे इस प्रड़क में आपको उसको पहले ऑपन करना होता है और इसको त्क्रेस करना होता है बट मैं आपको directly open करके दिखा रही हूँ ये बहुत तो जैसे ही मैंने इस shampoo को open करा ना तो इसके अंदर से हलका हलका mild mild बनाना जैसा smell आ रहा था और आप इसका color देख सकते हैं light yellow color का है देखिए और मतलब इसके अंदर actually में बनाना है Good Wives के सारे products बहुत ही अच्छे होते हैं बिल्कुल natural होते हैं cruelty free होते हैं paraben free होते हैं तो आप इसको use बिल्कुल कर सकते हैं मैं आपको इस product को use करके बताऊंगी कि ये product कैसा है तो friends मैंने इस shampoo को use किया और भी मेरे बाल थोड़े गीले हैं जो मेरे बाल सूख जाएंगे तो फिर मैं आप लोगों को बताऊंगी कि ये शैंपू कैसा है ऐसे मैं आप लोगों को बताऊंगी ये शैंपू उतना दाऊंगा स्मेल नहीं करता है कि मतलब दूसरे कंपनी के हिसाब से कि मतलब ये बहुत शैंपू शैंपू ड़का और आपको उसका एकम करना चाहिया तो सी यू आफ़र भात शाओ लगबह अगर आपको हो रहा है और आप चाहते ही कि आपका हैर फॉल कम हो जाए और आपके जितने भी बाल में थोड़ा उसका जो थिक लगने लगे तो आप इस शैंपू का प्रयोग कर सकते हैं चली मैं आपको अपने बाल दिखाती हूं और बहुत ही जला थिक और अच्छे हो गया अगर आपको अपने बाल दिखाती है जो आपको प्रिंड्स देखा आपनी मेरे बाल दिखाती है इस बाल काफी जादा सॉफ्ट हो गया है और शायनी भी बहुत हो गया है तो थोड़ा वीडियो में अपाया था बट एक्चरी में जो फिल कर रही हूं और आप वीज फिल करेंगे जब अपको बनाना शाइन शैंपू लगाएंगे तो बिलकुल ऐसा इन फिल करेंगी तो ह अगर आपको वीडियो जरा भी helpful लगा होगा तो प्लीज हमाले चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा साथी साथ बेल नोटिफिकेशन ओन कर दीजेगा और वीडियो को लाइक शेर जरूर कर दीजेगा मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगले वीडियो में तब तक के लिए जैन बंदे मात्रम